मित्रों, आप सबको मेरा नमस्कार। भाजपा के संगठन महामंत्री रामलाल जी की जो भतीजी की शादी एक मुस्लिम युवक से हुई थी, जिस पर मैंने आप लोगों को ऑडियो भी दिया था, वीडियो, और कई पोस्ट लिखे थे, उसके बाद मुझ पे हमले भी हुए, कोई परवाह नहीं, पर कई सारी सूचनाएं बहुत अच्छी आ गई। उसके बाद हमारे national union of union of journalist है, जिसके मैं जिसका सदस्य मैं भी हूँ, उसके एक पत्रकार हैं अतुल मोहन जी। अतुल मोहन जी ने एक बहुत अच्छी पोस्ट लिखी और मुझसे नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जो अध्यक्ष हैं हम लोग के, उन्होंने कहा कि इसको तुम Share करो और ये बताओ लोगों को, ये जानना बहुत ज़रूरी है। वास्तव में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ ये फैमिली लगातार साजिश रचने में रही है और आज इसको भाजपा के संगठन महामंत्री रामलाल जी ने संरक्षण प्रदान किया है। और न सिर्फ संरक्षण प्रदान किया है, बल्कि अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ उत्तर प्रदेश के पूरे मंत्रिमंडल को उतार दिया है। मैं उनके पोस्ट को धीरे-धीरे आप लोगों को पढ़ के थोड़ा बताता हूं। लव जिहाद के विरुद्ध अनवरत संघर्षशील गोरक्षपीठ के प्रमुख और प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ उस समय लाचार नजर आए जब भाजपा के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री रामलाल गुप्ता अपनी पोती श्रेया के निकाह में मजमा यानी उत्तर प्रदेश के राज्यपाल से लेकर योगी मंत्रिमंडल के सारे मंत्रियों को लेकर लव जिहाद की ब्रांडिंग में जुट गए। यहां मैं आप लोगों को बताऊं कि योगी आदित्यनाथ लव जिहाद के खिलाफ लगातार लड़ाई लड़ते रहे हैं, मुख्यमंत्री बनने से पहले एज ए सांसद, और जो उनकी हिंदू युवा वाहिनी है वो पूरे उत्तर प्रदेश और खासकर पूर्वी उत्तर प्रदेश में बड़े पैमाने पर लोगों की घर वापसी और लोगों को समझा बुझा के इस काम में लगी रही है। आज रामलाल जी ने उनके एक तरह से उनके पूरे मंत्रिमंडल को ही उनके खिलाफ करके और उस फैमिली को सपोर्ट किया जिस फैमिली ने हमेशा योगी के खिलाफ एक साजिश रची है। बताता हूं कैसे। योगी जी इसी वजह से उस निकाह में सम्मिलित नहीं हुए। कई लोग कह रहे हैं वैदिक विधि से निकाह वो शादी हुई, तो जरा देखिए लड़का जो है यज्ञ वेदी पे जूता पहन के बैठा है। हिंदू अगर वैदिक विधि से होती तो वो जूता पहन के नहीं बैठता। फिर मैं आपको बता दूं कि स्टार हॉस्पिटल का मालिक है डॉक्टर वजाहत करीम, उसका बेटा है फैजान करीम। उस फैजान करीम से श्रेया का निकाह हुआ। श्रेया है, भतीजी नहीं है, रामलाल जी की एक तरह से पोती है वो।
और इनकी मुलाकात मुंबई में हुई, जिसपे ये लोग संघ के लोग सब मुंबई में शाहरुख खान लव जिहाद, आमिर खान लव जिहाद, ये सबके लिए लव जिहाद कहते हैं, लेकिन रामलाल जी वाले लव जिहाद पे ये चुप हैं। आप इनके पाखंड को देखते जाइए, मेरा काम सिर्फ पाखंड उजागर करना है। और जो लोग इस सपोर्ट, सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत सारे संघ के लोग हैं जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं और अंदर से इंफॉर्मेशन भी दे रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि आपने सही, आप सही मुद्दे को उठा रहे हो, बहुत जरूरी है। बता दूं मैं कि ये जो फैमिली है डॉक्टर वजाहत करीम का, वो आदित्यनाथ का घोर विरोधी है, घोर विरोधी है। और गोरखपुर से चुनाव भी उनकी वाइफ ने लड़ी, लड़ी है। इतना ही नहीं, योगी आदित्यनाथ के खिलाफ इस फैमिली ने एफआईआर दर्ज करा रखी है, जिसने अपनी ही पार्टी के मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया हो, उसके साथ आप परिवार के रिश्ते जोड़ रहे हो और रिश्ते जोड़िए अकेले के बम पे, बहुत अच्छी बात है। पूरे उसी मुख्यमंत्री के पूरे मंत्रिमंडल को वह अपने यहाँ उपस्थित करके आपने उस मुख्यमंत्री के सर को नीचा झुका झुकाने का काम किया है। आपको बता दूं, जो श्रेया करीम की जो सास है वो पहले बंगाली ब्राह्मण थी। देखिए लव जिहाद का मैं आपको उदाहरण देता हूं। वजाहत करीम से निकाह के बाद उसने धर्मांतरण किया और उसका नाम हो गया डॉक्टर सुरहिता करीम। कई लोग कह रहे थे कि वैदिक रीति से शादी है, ये तो घर वापसी है। अगर घर वापसी होता तो जो श्रेया है उसकी जो सास है अभी, जिसके बेटे से उसकी शादी हुई है, वो बंगाली ब्राह्मण वाला अपना नाम रख ली, रखती, लेकिन नहीं, उसने नाम नहीं, उसके नाम को वजाहत करीम ने खुद से निकाह के बाद बदल दिया, उसका नाम रख दिया सुरहिता करीम। और सुरहिता करीम का नाम आप सब जो है चौंक गए होंगे। क्यों चौंक गए होंगे? गोरखपुर संसदीय क्षेत्र से कांग्रेस के टिकट पर यह उपचुनाव लड़ चुकी है। अब देखिए अभी जो उपचुनाव हुआ था, मतलब कांग्रेस, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कांग्रेस मुक्त भारत की बात करते हैं, रामलाल जी कांग्रेस में रिश्तेदारी करते हैं। योगी आदित्यनाथ लव जिहाद के खिलाफ मुहिम चलाते हैं, रामलाल जी लव जिहाद यानी कि एक मुस्लिम युवक से अपने घर की बेटी की शादी करते हैं, दो शादी का परिवार का मैटर है, बहुत अच्छा, उसमें उसी मुख्यमंत्री के पूरे मंत्रिमंडल को खड़ा कर देते हैं, जिसके विरोध में मुख्यमंत्री उस शादी में नहीं जाता है और जिसके की फैमिली ने उस मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज करा रखा है। ठीक है, और ये जो सुहिता करीम है ये योगी आदित्यनाथ की प्रबल विरोधी है। ये बात रामलाल जी जैसे संगठन महामंत्री को समझना चाहिए कि जो हमारे मुख्यमंत्री का विरोधी है, हम पर्सनली चले जाएंगे शादी में और घर के बच्चे का मामला है, लेकिन आप पूरे मुख्य मंत्रिमंडल को, यानी आप साजिश कर रहे हो। ऐसे भी माना जाता है कि आदित्यनाथ को भाजपा के कई सारे नेताओं के का सपोर्ट नहीं था, लेकिन भाजपा के अध्यक्ष अमित शाह और मोहन भागवत जी के कहने पर योगी आदित्यनाथ जी को मुख्यमंत्री बनाया गया। भाजपा के कई नेता इसे पचा नहीं पा रहे हैं, शायद उसमें से रामलाल जी भी हैं, जिसकी वजह से अपने ही मुख्यमंत्री को नीचा दिखाने के लिए अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने वाली फैमिली के पक्ष में अपने ही मुख्यमंत्री के पूरे मंत्रिमंडल को रामलाल जी ने उतार दिया और उसके पक्ष में पता नहीं कैसे संघ और भाजपा के लोग खड़े हैं। आपका तो नारा है देश से बड़ा, जो देश सबसे बड़ा, उसके बाद पार्टी और उसके बाद व्यक्ति, पर आपने तो पार्टी के ऊपर व्यक्ति रामलाल को रखा है। आप सोचिए, पार्टी, भाजपा एक पार्टी है, उसका एक मुख्यमंत्री है, उसका एक पूरा मंत्रिमंडल है। रामलाल जी एक व्यक्ति हैं, उस पार्टी के संगठन मंत्री हैं, लेकिन संगठन मंत्री की इतनी ताकत कि उसने यूपी के मुख्यमंत्री को ही नीचा दिखाया, यूपी के मुख्यमंत्री के खिलाफ काम करने वाले व्यक्ति के घर में शादी की, यूपी के मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने वाले के पक्ष में उनके ही पूरे मंत्रिमंडल को उतार दिया। और तब आप जब इनका समर्थन करते हैं तो मुझे लगता है कि आईना देखने की ज़रूरत है। दूसरों को आईना दिखाने वाले खुद देख लें कि वो किस घर में रह रहे हैं, किस शीशे के घर में रह रहे हैं। आपको और बात बता दूं कि वो सारे लोग आज चुप हैं और जब आप और हम बोलेंगे तो वो इसका विरोध करने आएंगे। आप ये समझ लीजिए कि लोग, भारत की जनता नरेंद्र मोदी का समर्थन करती है, अमित शाह का समर्थन करती है, योगी आदित्यनाथ का समर्थन करती है। जो व्यक्ति एक पार्षद तक का चुनाव नहीं लड़ जीत सकता हो, संगठन महामंत्री हो और जो संघ से आया हो, उस पूरी विचारधारा को उसने इस समर में, चुनावी समर में उसने एक बार में ठोकर मार दिया। शादी के कार्ड पे अपना नाम छपवाया, शादी को आशीर्वाद देने गया, वेद वैदिक यज्ञ के पास लड़का जूता पहन के बैठा है। इस फैमिली में पहले से लव जिहाद का मैटर है, नाम बदलने का इशू है, और आपके उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के खिलाफ उसी उत्तर प्रदेश में आपने ये शादी किया और पूरे मंत्रिमंडल को उतार दिया। मुख्यमंत्री का ना जाना अपने आप में बहुत बड़ा संकेत था और जिस फैमिली ने उस मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया, आज आपने उसे एक छतरी प्रदान किया है। मैं तो यही कहूँगा आप सबसे आम जनता से कि आंख खोलिए, हर कोई नरेंद्र मोदी नहीं है, हर कोई योगी आदित्यनाथ नहीं है कि आप आंख बंद करके पार्टी के नाम पे किसी भी व्यक्ति के का समर्थन कर दें। हमें व्यक्ति, अच्छे व्यक्तियों का चयन करना है और यही इनकी हरकत रहेगी तो इनके में और कांग्रेस में क्या फर्क है।
हम देश की पूरी जनता नरेंद्र मोदी का सपोर्ट करती है, इस चुनाव में भी करेगी, योगी आदित्यनाथ का सपोर्ट करती है, मेहनती अमित शाह का सपोर्ट करती है, रामलाल जैसे लोग जो अपनी विचारधारा को कहीं और तिलांजलि देते हैं और अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ साजिश रचने वाली फैमिली के साथ खड़े होते हैं, अपने ही मुख्यमंत्री के खिलाफ उसी प्रदेश में उसके मंत्रिमंडल को उतार देते हैं, ऐसे व्यक्ति के को क्या कहा जाए, ये आप लोग तय कीजिए। धन्यवाद।